नमस्कार मैं हूँ जैनिश मसी और आपका स्वागत है पप्लिकेश्या नियूस में वाक्त है उत्राखन की बड़ी खबरों से आपको रूबरू करानी का और भाजपा गड़वाल संस्दिय सीट के कॉंग्रेस मुक्त होने से उत्साहित है आपको बता दें गड़वाल सीट में 14 विधान सबा सीटों में से बदरी ना थी अकेली कॉंग्रेस के पास थी मैं आगे बढ़ते हैं आपको बता दें हरबटपूर विकास नगर से होकर गुजरने वाले दिली अमनोतरी नैशनल हाईवे पर अतिक रमन की परेशानी दिन बदिन बढ़ती ही जा रहे है रोड पर वाहनों की आवाजाही जादा होनी की वज़ा से अतिक रमन छेतर में दुरगटना की आशनका हमेशा बनी रहती है इसके दो एकते हुए हिंदू जन जागरिती संगठन ने अतिक रमन पर कारेवाही की मांग उप जिलाधी कारी से की है आपको बता दे दिली अमनोतरी नैशनल हाईवे हरबरटपुर और विकास नगर शहर के बाजार के साथ शहर के बाहरी छेतर से होकर घुसरता है वहीं अगली खबर के और बढ़तों आपको बता दे प्रदेश में अप्रेल महीने में पारा बढ़ने के बाद ही जल संस्थान के ट्यूवेल की मोटर फुक ना आम बात हो जाएगी जल संस्थान के स्टोर में सिर्फ दस से पंदरा मोटर्स रिजर्व में रखी हुई है जबकि शहर में लगभग 56 नलकूप स्थापित हैं ऐसे में अगर जल संस्थान पहले से तयार नहीं हुआ तो उप्भोकताओं को काफी दिक्कतें जहिलनी पड़े ही वहीं अंगली खबर के वर बढ़तों आपको बता दें उतराखन में पांचो संस्थे सीटों पर उमीदवार घूशत करने के बाद भाजपा सुमवार यानि आज नामांकन की तितियों और रेलियों का कारेक्रम तैक करने जा रही है भाजपा प्रदेश अध्याक्ष बहें रवेंदर भट के अध्यक्षिता में होने वाली बैटक में गड़वाल प्रत्याशी अनिल बलूनी, हरीद्वार प्रत्याशी त्रिवेंदर सिंग, रावट इरी की माला, राज्य लक्षमी शा, अलमोडा के अजय टम्टा और नैनिताल उधम सिंग नगर के अजय भट शा आया कि बाहर से जिले में दूद, दही, पनीर, मिठाई, नमकीन, समेट कई खाने का सामान लाया जा रहा था, इसकी गुणवत्ता को उपर रखने के लिए 15 सैंपल भरे गए, इन्हें जांच के लिए रुद्रपुर लाब भी जा गया और कहा कि खादे सामगरी में मिलाव नहीं की जाएगी, मानकों पर खरा नहीं उतरने पर संबंधित के खिलाफ कारेवाही की जाएगी, कहा कि चैकिंग अभ्यान जारी रहेगा, ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें पब्लिकेशन यूज धन्यवाद